दोस्तों बिग बास 17 की अगर बात करें जिसका फिनाले आगामी 28 जनुरी के दिन होने वाला है और फिनाले से ठीक अगर सब्ताह पहले की बात करें साथ सदस्यों के नाम भी नॉमिनेट हो चुके हैं जिहां बिग बास ने घरवालों का नॉमिनेशन टास्क दिया इस टास्क के त 35 मंनारों को ईशा आयशा और विक्की ने नॉमिनेट किया मतलब कुल मिलाकर देखे तो सभी को सभी के सायद मुनवर को आयशा समद और अरुने जिसे किसे डेंजर जोन में डाला है वो सच में खत्रे की घंटी बन गया है नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल गोसिफ वाली गैलरी में अगर आप मादो सिनेमा के बात करें यहाँ पर खोल चुका है आपका अपना साल 2015 से संचालित डायमेंड इलेक्टोनिक शॉप जहाँ पर आप अपने इलेक्टोनिक प्रोड़क की बात करें आप पासकते हैं बेस्ट प्राइसिज में साथ ही आपको मिलते हैं हर खरित पे अगर आप भी अपने घर के लिए कोई AC, freeze, cooler, washing machine, RO, inverter जैसी सुवधाओं को खरिदना चाहते हैं तो डेफिनिटली आज ही विजिट करिए एशबाग रोड इस्थित मादो सिनेमा के सामने डायमंड इलेक्टोनिक शॉप में तो यह तो तो ती डायमंड इलेक्टोनिक शॉ जहां पर आज हम बात करेतें बिग बॉस 17 के बारे में सूशल मीडिया पर लोग अभिशे को मनवर की तारीफ कर रहे हैं जबकि अगर बात करें कि टास्क के बाद अगर बिग बॉस के एलान की बात करें अंकिता लोखंडे ईशा मालवी को छोल कर अन्य सातों सदस इस सपत नॉमिनिट हो चुके हैं इन साथ नॉमिनिशन सदसों में अरुण, आयशा, समर्थ, को बातन के तीन सदस से बताया जा रहे हैं तो अब देखना ये होई कि कौन इस वक्त घर से बेघर होने वाला है ये आगे के हम जयानकारी में आपको ज़रूर पहुशाएंगे फिलाल आज की जानकारी के लिए आपको जानकारी कैसे लेगी हमारी मेनत के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, कॉमेंट करने के साथ आपके अपने यूटूब चैनल गोसिप वाली गैलरी को सब्सक्राइब नहीं गया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूल कि लेगा.